जब भी हम set theory की बात करते हैं, मैथमेटिक्स की बात करते हैं, उसमें N, Z, Q, R इस तरीके के कुछ लेटर्स आते हैं और सीधा हमको प्रॉब्लम सॉल्व करना पड़ता है। तो ये होते क्या हैं, ये इनके रिलेशन आपस में क्या है? शुरुआत करते हैं N से। N का मतलब है Natural. Natural नंबर मतलब होता है काउंटिंग नंबर, जैसे वन टू थ्री, तो ये वन टू थ्री ये आपके Natural नंबर की श्रेणी में आते हैं। तो ये एक सेट है, कैपिटल N का मतलब होता है ये एक सेट है और इस सेट में वन से शुरू करेंगे और आप जाएंगे इनफाइनाइट तक। कहां तक जाएंगे? इनफाइनाइट तक। ऐसे ही Z, Z के मायने क्या होते हैं? जहां भी Z लिखा हो इसका मतलब यह है कि आप नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों की बात कर रहे हैं। जैसे यहां पर आप नेगेटिव की तरफ नहीं गए, है ना, यहां पर आप नेगेटिव भी ले रहे हैं, पॉजिटिव भी ले रहे हैं, लेकिन केवल इंटीग्रल नंबर ले, ले रहे हैं। कोई भी 2.2 नहीं लिया आपने, कोई भी डेसिमल या फ्रैक्शन नंबर नहीं लिया। तो Z का मतलब होता है वो सेट जिसमें केवल वन टू थ्री जीरो या negative one, negative two, negative three, यहां से नेगेटिव इन्फिनिटी तक जाएगा, यहां पॉजिटिव इन्फिनिटी तक जाएगा। इस तरीके से Rational, जब Q सेट आता है इसका मतलब क्या होता है, सारे फ्रैक्शन भी आप इसमें डाल दीजिए। जैसे अभी हमने क्या किया था, यहां पर हमने वन टू थ्री लिया था, या हमने वन भी लिया, टू भी लिया, नेगेटिव वन नेगेटिव टू भी लिया, लेकिन अब इसके बीच का क्या, ये नंबर क्या, ये नंबर क्या, तो जितने भी फ्रैक्शन हो सकते हैं, जैसे जीरो और वन के बीच में जीरो पॉइंट फाइव आएगा जिसको हम वन बाई टू भी लिख सकते हैं। तो ये वन बाई टू क्या हो गया, Rational नंबर। कोई भी नंबर जो पी बाई Q फॉर्म में या एक्स बाय वाई फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो Q का मतलब होता है सेट सारे Rational नंबर का, जिसमें x बाय वाई करें तो x आपका z होना चाहिए और y जो है वो Natural नंबर होना चाहिए। अब z by n का क्या मतलब है, बल्कि एक और चीज इसमें जोड़ देता हूं, अगर आप इसमें वन टू थ्री के साथ जीरो जोड़ दें तो इसको कहते हैं होल नंबर। एक और श्रेणी है होल नंबर। होल नंबर का मतलब क्या होता है, Natural नंबर प्लस जीरो। तो यहां हम कह रहे हैं z by n, z में कुछ भी आ सकता है आपका, कोई भी नंबर ले लीजिए आप, लेकिन जो नीचे है वो z नहीं होगा क्योंकि z में जीरो आ जाता है। Natural नंबर हम ले रहे हैं क्योंकि वन टू थ्री चाह रहे हैं, अगर जीरो आपने डाल दिया नीचे तो किसी भी चीज के नीचे जीरो ये अनडिफाइंड हो जाता है, किसी चीज को आप जीरो से क्या ही डिवाइड करेंगे। इसके बाद आता है Real एल्जेब्रिक। Real एल्जेब्रिक में क्या होता है कि आप सारे रूट भी जोड़ दीजिए, हर एक नंबर, जैसे रूट फोर क्या होता है, ये टू होता है। इसी तरीके से रूट थ्री भी तो कोई वैल्यू होगी, रूट सिक्स भी तो कोई वैल्यू होगी, रूट सेवन भी तो कोई वैल्यू होगी। तो Real एल्जेब्रिक जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ए आर से, जहां भी ये हो Real एल्जेब्रिक कहेंगे, यहां पर रूट वाले नंबर भी आएंगे। और Real नंबर क्या हो गया, Real नंबर इन सब का फादर है। इन ये सारे नंबर आप ले लीजिए, वो सारे के सारे Real हो जाएंगे। यानी जो भी Real नंबर लाइन इस नंबर लाइन में रिप्रेजेंट हो सकते हैं, इस नंबर लाइन में आ सकते हैं। चाहे आप पाई की बात करें, पाई क्या होता है ट्वेंटी टू बाय सेवन, ई क्या होता है, एक्सपोनेंशियल वैल्यू क्या होती है टू पॉइंट सेवन टू। ये सारे यहां कहीं ना कहीं आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसीलिए ये Real नंबर है, तो Real नंबर बड़ा सेट है।
तो फिर से समझिएगा, Natural नंबर क्या होते हैं, ऐसे बताता हूं आपको। Natural नंबर क्या होंगे, वन टू थ्री, जीरो जोड़ दीजिए होल नंबर हो गया। अब नेगेटिव भी जोड़ दीजिए इसके साथ, ये तो पॉजिटिव पॉजिटिव है, नेगेटिव भी तो Integers हो गए। उसके बाद फ्रैक्शन भी जोड़ दीजिए आपके, ये हो गए Rational नंबर। और उसके बाद सबका बड़ा सेट Real नंबर। तो इसमें दो चीज और आती है, एक होता है Irrational नंबर और एक और आएगा Complex नंबर। ये क्या होता है, क्योंकि Real के ऊपर आप Complex पे पहुंचते हैं, वो बड़ा सेट है। तो सबसे पहले आप Irrational नंबर समझिए। Irrational क्या होता है? Rational तो हमने कहा पी बाई Q फॉर्म में होता है, तो जो number P by Q form में नहीं लिखा जा सकता उसे हम कहते हैं Irrational नंबर। कोई भी नंबर जो पी बाई Q फॉर्म में नहीं लिख सकते आप, जैसे अंडर रूट फाइव है, अब आप फाइव लिखेंगे तो फाइव बाई वन ये अपने आप फ्रैक्शन हो जाता है, लेकिन अंडर रूट फाइव के नीचे क्या वन लिखेंगे, इसीलिए इस तरीके के जो नंबर हैं root five, root ten, root three, root fifteen, ये सारे Irrational नंबर की श्रेणी में आते हैं। अब यहां पर बात आई इमेजिनरी नंबर्स की, या फिर मैं यहां कहूं कि Complex नंबर की। Complex नंबर की बात कहां से आती है? Complex नंबर की बात यहां आई जब हमने सॉल्व करना शुरू किया एक्स स्क्वायर बराबर नेगेटिव वन। एक्स स्क्वायर बराबर वन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, एक्स बराबर प्लस माइनस वन, लेकिन एक्स स्क्वायर बराबर नेगेटिव वन ये कैसे आएगा, ये तो हो ही नहीं सकता। तो इसके लिए एक्स बराबर अंडर रूट माइनस वन किया गया। इस अंडर रूट माइनस वन को कहा गया आई, इसको कहा गया इमेजिनरी नंबर है, ये नंबर है इमेजिनरी। तो इमेजिनरी जो नंबर होता है या ये कहें Complex नंबर जो होता है उसमें दोनों नंबर आते हैं। कोई भी complex number A plus I B form में होता है, इसमें ए नंबर जो होगा वो Real पार्ट होगा और ये जो बी पार्ट होगा या फिर आई के साथ जो बी होगा उसको हम इमेजिनरी पार्ट कहते हैं। और अगर ये बी जीरो हो गया तो ये अपने आप Real बन जाएगा। तो हर, इसलिए ये बड़ा सेट बता रहा हूं मैं, इस ये सारे Real नंबर तो है ही है, साथ में प्लस ए आई भी जोड़ेंगे तो Complex नंबर हो जाएगा। तो Complex बड़ा सेट है, उसके नीचे Real, फिर उसके नीचे Real अलजेब्रिक, फिर Rational, फिर इंटीजर, फिर Natural. तो ये बात हुई सारे जितने भी हमारे पास नोटेशन होते हैं उनके क्या मायने हैं। धन्यवाद।